नमस्कार दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में काफ़ी बड़ी और भारी अनबॉक्सिंग लेके आया हूं। आज मेरे पास है दोस्तों ये HP कंपनी का monitor जिसका नाम है HP M27FW। इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग और देखेंगे कैसा रहता है ये monitor. तो दोस्तों ऑलरेडी मेरे पास एक और monitor है इसी कंपनी का जिसे मैंने दो साल पहले परचेज किया था। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर, ये भी वही monitor है दोस्तों और ये बहुत ही स्लिम है। यहाँ पर आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, मोबाइल की थिकनेस से कंपेयर करें तो यहाँ पर आप देखिए, करीब से दिखाने को कहूँगा मैं कैमरामैन को, तो देख सकते हैं यहाँ पर कितना मोबाइल से भी स्लिम ये डेस्कटॉप हमें मिलता है दोस्तों। Monitor डेस्कटॉप कुछ भी कह सकते हैं। तो देखते हैं इसमें हमें क्या-क्या दिया गया है। वैसे दोस्तों एक बात कहूँ तो monitor के जो प्राइस हैं वो अब काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो गए हैं, बहुत ही सस्ती रेंज में आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। मैंने भी ये सस्ता देखा इसीलिए परचेज कर दिया क्योंकि मुझे एक दूसरे डेस्कटॉप की ज़रूरत भी पड़ रही थी। अब मैं दोनों को अटैच करूंगा और तब जाके मेरा काम अच्छे से होगा। वैसे भी अगर आप यूट्यूबर हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा monitor रहेगा। एक तो अच्छी शो है, काफ़ी स्लिम है और काफ़ी अच्छी क्लैरिटी, साथ ही आई सेफ सर्टिफाइड है दोस्तों, तो आपकी आंखों के लिए भी अच्छा है। तो चलिए दोस्तों इस monitor को अनबॉक्स करना शुरू करते हैं, देखते हैं अंदर क्या-क्या हमें सामान मिलता है। तो देखिए काफ़ी अच्छी पैकिंग की गई है और यहाँ पर सब जो सामान इसके साथ मिलता है व्यवस्थित तरीके से रखा गया है। ये चार्जर अडेप्टर मोटी पिन वाला दोस्तों, और इस चार्जर अडेप्टर पर ये हमें केबल अटैच करनी पड़ेगी। ये पावर केबल है, इसे हम अटैच करेंगे तब जाके हम monitor को पावर दे पाएंगे। बीजीए केबल यहाँ पर दी गई है और एक यहाँ पर HDMI cable मिल जाती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर स्टैंड दिया गया है, इसके अंदर स्टैंड है, अभी फिट करना पड़ेगा हमें, और इस पोर्शन को हम निकाल सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा अंदर आपको बिल्कुल खाली लग रहा होगा क्योंकि इतना स्लिम ये monitor है कि आपको पता भी नहीं लगेगा कि यहाँ पर monitor रखा गया है। तो ये इसका नीचे का बेस्ट है दोस्तों, इस पर ये स्टैंड रहेगा। तो monitor को निकालते हैं, यहाँ पर हमने सेफ्टी से निकालना है क्योंकि इतना स्लिम है कि टूट भी सकता है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसे हम पैकिंग से करते हैं आज़ाद। अच्छी पैकिंग की गई है कुल मिला के। इसके बाद तो हमारी जिम्मेदारी है, अगर हमारे से टूटता है तो गलती हमारी होगी। तो अब देखिए दोस्तों, कितना स्लिम ये मॉनिटर है और देख सकते हैं कितनी फ्लैट 27 इंच की डिस्प्ले है दोस्तों ये पूरी। और यहाँ तीन तरफ से ये बिल्कुल बेजललेस आपको मिलेगा। नीचे की साइड थोड़े से बेजल्स आपको मोटे देखने को मिल सकते हैं। बैक साइड भी दिखा देता हूँ आपको। तो ऊपर इतना जो पोर्शन है वो बिल्कुल स्लिम और नीचे यहाँ पर थोड़ा सा मोटा आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दो एच डी एम आई केबल लगा सकते हैं, एक वी जी ए केबल लगाने का स्लॉट दिया गया है और एक यहाँ पर पावर पॉइंट दिया गया है। इसके अलावा लॉक का ऑप्शन भी मिल जाता है। अब जो इसके साथ स्टैंड हमें मिले हैं इनको फिट करेंगे तो कुछ इस टाइप का ये स्टैंड है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा प्लास्टिक का है और इस साइड ये मेटल का, ये मेटल का है तो ये प्लास्टिक का है। इसे स्लाइड करके हम ओपन कर सकते हैं। इसके अंदर केबल हमें डालनी है, उसके बाद ये लॉक और केबल भी इसके अंदर आ जाएंगी। अच्छा काम किया है कंपनी ने। तो यहाँ पर जो इसका बेस, ये जो बेस है ये कुछ इस टाइप का, ये पूरा मेटल का है। तो ये देखिए इस पे स्टैंड रहेगा ये, तो काफ़ी अच्छा स्टैंड दिया गया है। वैसे मेरे पास डेल का मॉनिटर भी है, ये भी बिल्कुल बेजल लेस है लेकिन काफ़ी ज़्यादा मोटा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी मोटाई काफ़ी ज़्यादा है जबकि ये बहुत स्लिम है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर इसे अटैच करना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं खांचे ऐसे बने हुए हैं कि यहाँ पर हम आसानी से इसे अटैच कर सकते हैं। कोई भी हमें यहाँ पर पेचकस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस ये यहाँ पर है, इस रिंग को घुमा देना है हमने और उसके बाद ये लॉक हो जाएगा। तो जितना कस सकते हैं इसे हम कस देते हैं। ये अच्छे से यहाँ पर कस दिया हमने, तो ये तो हो गया जी। अब इसे हमें इस पर अटैच करना है, तो ये भी मुश्किल काम नहीं है इसे फिट करना दोस्तों। बस यहाँ पर हमें इसे यहाँ से और ये यहाँ पर एक बार देख लीजिए दोस्तों, खुद लॉक होगा ये। तो मैं ऐसे ही इसे अंदर डालता हूँ, ये लॉक हो गया। अब ये कहीं नहीं जाने का और कुछ इस तरह से ये स्टैंड हो जाएगा। उसके बाद आपको ये तिरछा लग रहा होगा तो आप चाहो अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इसे कुछ इस तरह से एडजस्ट किया जा सकता है। बिल्कुल सीधा हो गया, बिल्कुल सीधा हो गया। अब अब देखिए यहाँ पर हम उस मॉनिटर के साथ इसे अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने ये दोनों मॉनिटर को एक साथ अटैच कर दिया है। अब हमारा जो पूरा का पूरा डेस्कटॉप है काफ़ी लंबा हो गया है। अब यहाँ पर भी काम हो सकता है और यहाँ पर भी काम हो सकता है, या फिर हम दोनों स्क्रीन को एक भी कर सकते हैं। तो मल्टीटास्किंग सब कुछ ईजी हो जाएगा दोस्तों। तो अब हमारे पास जो ये पावर अडोप्टर है इसे हमने पावर केबल से कनेक्ट करना है, जो कि कुछ इस तरह से कनेक्ट होगा। ये दोस्तों यहाँ पर कनेक्ट हो गया और इसे अब हमने पावर सॉकेट से कनेक्ट करना है। और ये जो पीछे का साइड है, ये यहाँ पर जो पावर केबल थी, जहाँ पर पावर सॉकेट था वहाँ पर लगाना है। और H D M I cable हमारे लिए काम की नहीं रहेगी अभी, क्योंकि इस पर already H D M I cable तो लगी हुई है, लेकिन आपने ग्राफिक कार्ड के बगल में एक डी पी पोर्ट देखा होगा, मैं उसकी केबल आपको मैंने अलग से परचेज़ की है, उसे आपको दिखाना चाहूँगा। तो ये एक साइड से तो एचडीएमआई रहती है और दूसरी साइड से दूसरे टाइप की दोस्तों ये डीपी केबल कुछ इस टाइप की रहती है। तो इसे हमने ग्राफिक कार्ड के स्लॉट पर अटैच करना है और इसे हमने monitor के पीछे अटैच करना है और एक यहाँ पर एचडीएमआई केबल इस monitor पर पहले से लगी हुई है। तो चलिए अटैच करते हैं और देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सारी फिटिंग करने के बाद हमारी जो डिस्प्ले है दोनों बिल्कुल कनेक्ट हो गई है आपस में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा बेजललेस डिस्प्ले आपको नजर आ रहा होगा। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्प्ले हमारा बन चुका है। हमारी जो एप्लीकेशन जो आइकन है वो यहाँ पर हमें दिख रहे हैं दोस्तों, और यहाँ से लेकर हमारा जो माउस कर्सर है वो यहाँ अंत तक आ जाता है। अब जैसे हमें वीडियो एडिट करनी हो, ये फिल्मोरा है हमारे पास, तो पूरा का पूरा इधर से लेकर उधर तक आ गया है दोस्तों। अब यहाँ पर हम चाहे तो इसे पूरा खींच के इस तरह से भी कर सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, पूरा एक डिस्प्ले से दूसरा डिस्प्ले में ये आ गया है। कुछ काम यहाँ करना हो तो इसे हम यहाँ पर खींच के यहाँ भी ला सकते हैं दोस्तों। और इसके अलावा दूसरा टैब हम यहाँ पर इस साइड को ले जा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक टैब का काम होगा, यहाँ पर दूसरे टैब का ईजी हो जाएगा और इधर से उधर तक का हम पूरा काम कर सकते हैं। बड़ा डिस्प्ले हो गया, पूरा का पूरा एक्सटेंड हो गया है डिस्प्ले। तो कुछ इस टाइप का आपको इसका डिस्प्ले देखने को मिलता है। मुझे ये काफ़ी कमाल के monitor लगे। मैं दो साल से इस monitor को यूज़ कर रहा हूँ। सोलह हज़ार रुपये में मैंने परचेज किया था, लेकिन आज के टाइम इतना सस्ता हो गया कि बारह हज़ार रुपये में फ्लिपकार्ट पर आपको यही सत्ताईस इंच का monitor मिल जाएगा। बाकी दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए कैसे लगे आपको ये monitor, क्या आप इन्हें परचेज करना चाहोगे? नॉर्मल यूट्यूब पे वर्क करने के लिए बहुत ही बढ़िया monitor है। अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए।